नमस्कार मैं हूँ अमेट और दोस्तो आज अमर पास अवेलबल है वीवो की वाई सेरीज का एक और लेटेस्ट डिवाईज जो की है वीवो वाई 36 इंडिया में लाउंच हो चुका है दोस्तो प्राइस रखा गया है 16990 रुपए और इस प्राइस यहों को बिलता है RGB RAM के तो चलिए unboxing करते हैं इसी device का देखते हैं कि क्या-क्या features आपको यहां पर देखने को मिलने वाले हैं कैसा यह phone और क्या आपको यह iPhone इस प्राइस में इस प्राइस में करना चाहिए या फिन नहीं लेकिन हाँ स्टार्ट करते हैं सबसे बहले इस box की unboxing के साथ और box को पन करते ह इस सबसे बहले हमको देखने मुलता है यह device जो कि हमरे पास अवेलबल है गोल्ड कलर में फ्लालगी में इसको side में रख रहा हूं दोस्तों देखते हैं box में और क्या content दिये गए हैं इसके बाद है transparent back cover कुछ documentation और warranty card वीवो का flash chart दोस्तों जो कियाता है 44 watt के upload rating के साथ में इस मेरे पास अवलबल है gold color में यहां पर हमें black color का option की देखने को मिल जाता है अब दोस्तों इस phone का key highlight feature है इस phone का design तो सच में दोस्तों इस phone का design काफी अच्छा लग रहा है और यह वीवो की दूसरे phones की comparison में काफी अलग भी है दोस्तों सबसे पहले यहां पर back side में आप देख दोस्तों मुझे अच्छा लग रहा है हाला कि frames तो प्लास्टिक के हैं लेकिन हाँ फील करने में यह आपको metal जिसे लग रहे हैं तो build quality और design सच में इस phone का अच्छा लग रहा है थोड़ा सा बारी phone भी लग रहा है दोस्तों लगबद 200 ग्राम के आसम इसका weight होना चाहिए ए प्रेंट design तो बहुत जाथ outdated है लेकिन हाँ back design दोस्तों हमें काफी अच्छा देखने हो मिल रहा है चलि मैं इस phone को जड़ी से setup कर देता हूं दोस्तों और फिर बात करते हैं थोड़ी और डिटेल में इसी device के बारे में और अब दोस्तों यह phone हो चुका है complete setup और हम आगे है पे तो सबसे बले दोस्तों हम देख सकते हैं यहाँ पर एक वाटर राव नौस प्ले दिया गया है इस स्क्रीन साइज आपको देखने हो मिलने वाला है 6.64 इंचिस का तो एक काफी बढ़ा डिस्प्ले आपको देखने हो मिल जाता है फुल एटी प्लस का resolution यहाँ पर दिया की फोन है जहां पर लगबख 17,000 रुपी प्राइजिंग में सूपर एमुलेट पैनल होना ही चाहिए इनफेक्ट 4G की साथ में तो अब हमें लगबख 10-11,000 रुपी की प्राइज में भी सूपर एमुलेट पैनल देखने को मिल जाता है तो डिस्प्ले का कलर साब देख सकत करते हैं दोस्तों यह भी काफी बढ़ हैं ऐसा नहीं कि नेरो बेजर्स हैं यह क्लिरली विजेबल हैं ब्लैक कलर राइनिंग और यहां पर चिन भी आप देख सकते हैं तो बिल्कुल भी मॉडरन डिजाइन नहीं है दोस्तों फ्रेंट साइट से तो हाला कि रियर साइट के वी वी शोज देखने को नहीं मिलते हैं वीवो के फोस में तो हां यह भी अच्छे से काम कर रहा है सिर्फ टच किया और यह अनलॉक हो जाता है बात करते हैं दोस्तों फोन की यूई की आपको बता दें कि अभी यह फोन काम कर रहा है फंटच ओस 13 के साथ में और दोस्तों यह आउट बॉक्स ही यहां पर अपको देखने मिलता है android 13 के साथ तो यह अच्छी चीज़ है दोस्तों कि यहां पर हमें android 13 आउट ऑबॉक्स देखने को मिल रहा है और दोस्तों यहां पर हम देख सकते हैं कि इस फोन की यूई जाते हैं यहां यह प्र इस टॉल्ड हैं हाल का Macro Sensor है यहां पर कोई भी अल्टरावाइट सेंसर नहीं दिया गया है दोस्तों फ्रेंट के बात कर रहे हैं तो यह 16 मेगापिक्सल का है चलिए कैमरा को ओपन करते हैं और देखते हैं इस फोन का प्रैक्टिकल कैमरा एक्स्पियेंस तो सबसे बहुत हम देख सकते हैं दोस् 720 पिक्सल्स और 1080 पिक्सल्स का option दिया गया है 1080 पिक्सल्स पे सिर्फ 30 fps पे ही शूट कर सकते हैं इसके लाव अगर आपको 60 fps शूट करना है तो 720 पिक्सल्स में यह दोनों option अवेलेबल हैं इसका मतलब दोस्तों 4 के तो यहां पर नहीं है लेकिन अगर आप चाहें तो 1080 पि सकते हैं कुछ camera images जो कि हमने इस फोन के रियर और फ्रेंट के अपने से करी हैं बहुत दी आवरेश से दोस्तों मतलब बहुत बहुत इंप्रेसिव नहीं है ठीक-ठीक इमेजिस आप कह सकते हैं कलर सबगे ठीक हैं हाले की detailing बहुत proper नहीं है दोस्तों तो यह आप देख सकते हैं और यह भी दोस्तों okay से ही हमको देखने को मिली तो कुछ इस तरीके का कैमरा में देखने हो मल रहा है दोस्तों वीवो के वाई 36 में और अब दोस्तों अगर मैं बात कर रहा हूं इस फोन के परफॉर्मेंस की तो आप में से हो सकता है कि काफी साथ लोगों को यह सुनकर नहीं रहा है और खेर यह हम जानते हैं कि स्नाप रेंगे 680 दोस्तों एक बहुत पावरफुल चिपसेट नहीं है बहुत डिसेंट सा चिपसेट है जो कि अभी हमें लगबग 9-10,000 रुपे की प्राइजिंग में देखने को मिल जाता है दोस्तों लेकिन दोस्तों वीवो न परफॉर्मेस एक्सपेक्ट नहीं कर सकते यह हमको जानना होगा अगर आप हैवी गेमिंग करना चाते हैं तो उसके लिए फोन बिल्कुल भी नहीं है यह है फोन सिर्फ डेली उसके लिए या फिर हलके फुलकी आमने गेमिंग कर ली तो उसीच के लिए ही दोस्तों यहां पर हमें देखने को मिल जाता है चलते हैं दोस्तों आगे की तरफ बात करते हैं इस फोन के बैटरी की तो पांच जारे मिच का बैटरी आपको देखने हो मिल जाता है आज कल सभी फोन पर यही बैटरी दिया गया है दोस्तों और साथ ही यहां पर दिया गया है दोस्तों 44 व i36 मुझे नहीं लगता है दोस्तों कि इस फोन को लेने का कोई भी रिजन बनता है जी हाँ इस फोन में ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों जिसके के लिए 17,000 पे खर्च करने पड़े दोस्तों ऐसा ही फोन हमें वीवो की तरफ से ही 10,000 और 12,000 पी प्राइस में देखने को मिल ज आते हैं दोस्तों उस फोन की हमने बरके तारिफ की दी दोस्तों लेकिन मुझे तो लगता है कि किसी को भी यह फोन जो की एटलिस मेरी वीडियो देख रहा है उसको यह फोन नहीं खरीदना चाहिए मैं आपको यहीं सजिस्ट करूँगा तो बस दोस्तों यहीं पर मैं देखने के बहुत बहुत धनिवाद